नमस्कार मित्रों, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब ठीक है, स्वस्थ है। तो पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि Jnu का रिजल्ट कैसे चेक चेक करना है, तो मैंने उस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ था। उस लिंक पे अगर आप क्लिक करके अपना जो है इन्फॉर्मेशन भरते हैं तो आपका रिजल्ट शो करने लगेगा। तो जिनका सिलेक्शन हो चुका है, अब आगे की एडमिशन प्रोसेस क्या है तो उसी को बताने के लिए वीडियो है, तो इस वीडियो को पूरा देखते रहिए, ठीक है। तो इसमें क्या है कि सबसे पहले यहाँ पर नाम दिया हुआ है, एप्लीकेशन नंबर दिया हुआ है और यहाँ पर कह रहा है कि do you want hostel accommodation, तो येस, सबको हॉस्टल चाहिए होता है, तो इसलिए आप यहाँ पर येस क्लिक करना। यहाँ पर गलती से भी आपको नो क्लिक नहीं करना है, ठीक है। नो क्लिक करेंगे तो आपको जो है हॉस्टल मिलेगा नहीं, तो इसमें अच्छे से देख लेना है, येस करना है। इसके बाद यहाँ पे डिटेल्स है, तो सबसे पहले आपको सीट ब्लॉक करनी होती है। तो सीट ब्लॉक कैसे किया जाता है, यहाँ पर पे फी, ठीक है, फ़ी पेमेंट करके जो है आपको सीट ब्लॉक करना होगा। जब आप सीट ब्लॉक करेंगे तो ये जो आपका डॉक्यूमेंट अपलोड योर डॉक्यूमेंट्स का जो ये विंडो है ये, ये खुल जाएगा, ठीक है। जब आप सारे डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर देंगे, यहाँ पर जो Jnu एडमिनिस्ट्रेशन है वो वेरीफाई करेंगे ऑनलाइन के माध्यम से, फिर आपको एक ऑफर लेटर आएगा। ऑफर लेटर आके आने के बाद एक चेक लिस्ट आएगी। चेक लिस्ट होने के बाद जो है आपको यहाँ पर प्री इनरोलमेंट फॉर्म होगा। मतलब कि अगर आपका प्री इनरोलमेंट फॉर्म आ जाता है तो आप मान के चलिए आपका जो, मान के चलिए सेवेंटी क्या मतलब नाइन्टी परसेंट जो काम है वो हो चुका है, अर्थात आपका जो है टेम्पोररी जो है आपका जो Jnu में एडमिशन हो जाएगा। फिर प्री इनरोलमेंट फॉर्म आने के बाद आपको रिपोर्टिंग टाइम एंड टोकन दिया जाएगा, ठीक है। तो जब आप फ़ी पेमेंट करेंगे तो आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट अपलोड करने होंगे, तो सबसे पहला जो नेसेसरी जो डॉक्यूमेंट्स है वो है यहाँ पर एफिलिएटेड बाय पेरेंट और गार्जियन, तो एक और एक है एफिलिएटेड बाय स्टूडेंट। तो आपका जो घर के नियरेस्ट जो कोर्ट है आपको वहाँ पर जाना है और वहाँ पर जाके जो आपको एंटी रैगिंग जो है सर्टिफिकेट बनवाना है। कुछ ज़्यादा टाइम नहीं है, वो टाइप करते हैं, ठीक है, वो टाइप आप उनको जाके बोलेंगे, बोलेंगे कि इस यूनिवर्सिटी का मेरे को एंटी रैगिंग बनवाना है, वो बनवा के दे देंगे और तुरंत साइन वाइन कर देंगे, ठीक है। और उसके बाद माइग्रेशन फॉर्म चाहिए होगा, और माइग्रेशन अगर आपके पास अभी नहीं है तो आपको क्या अंडरटेकिंग ले लेना है, ठीक है। क्या लेना है, अंडरटेकिंग। ये फॉर्म डाउनलोड कर लेना है यहाँ से और इसको फॉर्म फिलअप करके भर देना है आपको डॉक्यूमेंट्स में, जिनका अभी फ़िलहाल वर्तमान समय में माइग्रेशन नहीं है। और मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट बनवाना है, ठीक है। ये तीन चीज़ें नेसेसरी है हॉस्टल के लिए और आपका यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स अपलोड करनी है। तो चलिए अब हम देखते हैं कि फ़ी पेमेंट कैसे करना है। तो फ़ी पेमेंट करने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा पे फी के ऑप्शन पे, ठीक है। यहाँ पर देख रहे हैं आप पे फी के ऑप्शन है, तो इसमें आपको क्लिक करना होगा। तो फ़ी पेमेंट करने से पहले आपको यहाँ पर येस करना होगा, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। हॉस्टल में यहाँ पर आपको येस करना होगा।
फिर उसके बाद जो है आपको यहाँ पर पे फी के ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। फिर पे पी पे ऑप्शन के पे नाउ पे जाना है। यहाँ पर पेमेंट करने के लिए आपको बहुत सारे ऑप्शंस दिए गए हैं। एक है S B I net banking, credit card, other net banking, ठीक है। और आप यू पी I के माध्यम से भी जो है अपना पेमेंट कर सकते हैं जिसमें जीरो चार्ज है। तो हम यू पी I के माध्यम से करेंगे यहाँ पर। तो चलिए चलते हैं।
तो यहाँ पर जो पेमेंट डिटेल्स है वो आ चुका है, ठीक है। यहाँ पर अगर आप देखते हैं तो यहाँ पर नाम डिटेल्स दिया हुआ है और आपका जो अमाउंट है वो है two hundred and sixty eight rupees. तो दो सौ अड़सठ रुपये जो आपको कटवाना है अपने बैंक अकाउंट से। तो यहाँ पर वी पी ए में क्या डालना है, आपका पूरा यू पी I डालना है, ठीक है। जो पेटीएम वगैरह है वो आपको पूरा डालना होगा। उसके बाद यहाँ पर जो है आपको कंफर्म पे क्लिक करना होगा।
इसके बाद आपको और एक बार कंटिन्यू पे क्लिक करना है। उसके बाद आपकी जो है पेमेंट हो जाएगी। तो, तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि पेमेंट के बाद क्या ऑप्शन आता है।
तो उसके बाद आ जाएगा कि your transaction status is success. तो उसके बाद यहाँ पर आपको ओके पे क्लिक करना है, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पर एक रिसीव होगा, इसको भी आपको जो है स्क्रीनशॉट ले लेना है आपको, ठीक है। क्या करना है, स्क्रीनशॉट ले लेना है। तो मैं स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर स्टेटस दिया हुआ है, तो इसको आपको स्टेटस स्क्रीनशॉट ले लेना होगा। इसके बाद प्रोसीड पे आपको क्लिक करना है।